है वीडियो में दोस्तों आईए चलिए शुरू करते हैं डेटा के लेटा है किसके पास कौन सा जोए डेटा है और बजार कल किस साइड से जोए टेट कर सकता है क्या है वह अमेरिका से अच्छी खबर और क्या बन रहा है वह बैंक निफ्टी में पाटर्ण जिसके उपर हमें करने होंगे ट्रेड और मिल सकती अच्छा गासा प्रॉफिट तो चली शुरू करते हैं दोस्तों शुरू करने से पहले बता दो कि अगर आप इस डेटा की जो अलसी से डिली चाहते हैं तो सब्सक्राइब करके चाहिएगा और ट्रेग्राम को जुरू जोइन कीजिएगा 163 इंडेक्स पुट में जो है लॉंग है 27000 और श्टॉक फीचर में लॉंग है 19000 एफ याई की बात करेंगा दोस्तों तो यहां पे कांटिरी लॉंग क्या है इंडेक्स फीचर पे कॉल पे जो है ** 34100 की इंडेक्स पूट पे श्लिचण है ** 47על कीять है बात करेंगे दोस्तों प्रो करेंगे तो आपड़ अपने जो है शोटकर रहा है क्वेल एक सिस्ठी तरजिन जो है क्ल पे शौट कर रहा है 25,000 जो है index put पे short कर रहा है, stock feature पे 2300 जो है short करके काम किया, RDI के बात करेंगे, to index feature पे long है 2900, call पे कोई position है, index put long है 3000, और stock feature जो है long है 8500, तो दोस्तो data देटा मिले जुले है, जो की collection पारी है, तो बहुत सारे data जो है कटे हुए है, लेकिन first time, जो क्लाइंट का डेटा है उसको देखके जो एक अच्छी खुसी महसूस हुई है आपको भी अच्छा लगेगा विकॉज फॉस्ट टाइम क्लाइंट ने इवेंट के पहले अपना जो डेटा है वह बाइलेंस किया हुआ है तो बहुत अच्छी बात है मार्केट के लिए भी बहुत अच्छी बात है मार्केट में क्लियर्टी भी मिल जाएगी बहुत जल्दी से चलिए देखते हैं क्या वह देटा तो सबसे पहले हम लोग इंडेक्स फूचर की बात करेंगे तो यहां पर देखें के पास 2900 इंडेक्स फूचर जो है वहीं अगर करेंगे तो 19,000 के सामने 20,000 यानि कि 1000 इनों ने अपनी सेलिंग इंक्रीज किया इसके बात करेंगा दोस्तों इंडेक्स कॉल की यहां पर देखें क्लाइंट के पास जो फूर लग के करीब शॉट था उसको आज इन्होंने स्कॉर अरफ किया और इनके पास महस्तू लेक्ट इन्होंने स्कॉर फ कर दिया जो कि यह अच्छी बात है यही पास सेम पूजिशन है आप यही के पास देखी तो सेम जो कॉल्स थी त्री लेक्ट वह आज भी खुल्ड है और इन्होंने यह पोजिशन जो है दो दिन से एक्स्टेंड यह ब्लस की हुई अब बात करेंगे प 33 जो इनके पास शॉर्ट है दो लाग 39,000 बात करेंगे दोस्तों डियाई की तो डियाई के पास 92,000 जो है पैले जो लॉंग थे आप जो है 95,000 लॉंग है तो थोड़ी सी क्वांटिटी जस्ट इंक्रीज की है अब आफ यह के बात करते हैं तो इनके पास 292 जो है पुट लॉं में आप स्टॉक फीचर की बात करेंगे तो क्लाइन के पास 10 लेक लॉंग वही पहले वाला 14 लेक यह के पास शॉर्ट से मलमोस थोड़ा पोजिशन चेंज हुआ है यह के पास 228 लॉंग 236 के सामने थोड़ी सी प्रॉफिट बोकिंग प्रो के पास 138 के सामने 136 लॉंग त 233 तो इसको निकालेंगे तो थोड़ा सा जो है यहां पे इनके पास इंडेक्स पूट ज्यादा आएगा जो की को इंडेक्स फीचर जो शॉर्ट है वह कट्पिट के अल्मोस्ट न्यूट्रल हो जाएगा यानि की जो पोजिशन हो गया है क्लाइन के न्यूट्रल जो की बह इन इसमें seront को क्या किया है बालेंस कर दिया इनके पास M2M में क्या है फ़यांगे के पास तो सिर्फ और सिर्फ स्ट्व क्या है 1 प्रोत मैंघ है रगीज और इनके पास सेवन्टीन च यह शोड और इनके पह स्वावान फिट तो अगर इसमें से निकालेंगे इनके के पास जो है 70 के जो है extra जो है put short है यानि कि 70 के long है और 20 धर short है तो M2M में इनके पास 50 के जो है long आ ठीक है तो इनके पास 50 के long है FII के पास 12 के long है तो market में जो M2M position आ रही है वो long side ज्यादे आ रही अभी और position पुरी तरीके से balance है मतलब कोई भी ऐसा ट्रेडर नहीं है जो कि बहुत ओवर पॉजिशन लेके गया हो इंक्लोडिंग क्लाइं क्लाइं क्या है कभी-कभी कभी-कभी क्या नॉर्मली जो आप देखे होंगे कि हमेशा जो ओवर्वाट ये जाता है और अगेंस जो है तो यहां पर हमें clear-cut दिख रहा है दोस्तों कि इवेंड की बात है अब हम अच्छी जो ख़बर उसको ओपन करते हैं तो अच्छी ख़बर जो है इस फेड से हैं जहां पर चर्चा यह चल रही अभी जो भी अनलेसिस हैं उनकी रिपोर्ट यह आ रही है कि में भी हो सकता है सिर्फ फेड पॉज ले लेता है और कमेंटरी में सिर्फ इतना बोल देता है कि अगले एक मेने तक अभी पॉज है यागले क्वाटर तक पॉज है तो यह समझेगा कि एक थोड़ी सी थोड़ी सी पॉजिटिव नूज हो जाएगी जो कि मार्केट को वन सेड़ेड उपर ल और भाई करके अच्छा प्रॉफिट हुआ और मैंने कल बताया भी था कि अगर हम भाई करेंगे तो निफ्टी में और बैंक निफ्टी को केवल और केवल सेल के लिए तो कहीं से भी कनफरमेशन आएगी अभी यही है कि सेल के लिए बैंक निफ्टी था और निफ्टी सबसे लास्ट में देखेंगे और फिर एक फाइनल जो है कंक्लूजन लेंगे तो मनेरिया का बिल्कुल लाज तक सेशन को बीच में स्क्रिप मत कीजेगा अधर आप इंपॉर्टेंट जो चीज है वो मिस्स कर सकते हैं तो देखिए आज मैंने चैनल पर भी बताया था कि ए मैं सब्सक्राइब कर रहा हूं कि यह नहीं है क्योंकि कई बार कभी कभी बीच में एक इस टाइब की मूव हमें वाइट करनी पड़ती है तो यह एक बहुत अच्छा जो है क्लियर कट ट्रेंगुलर यहां पर फॉमेशन जो होता हुआ हमें दिखाई दिया जो कि आप अगर यह लेवल कल मार्किट पलट के यह करके ब्रेक करता है तो बहुत क्लियर कट बाई होगा यहां पर वेट भी करने की जुरूत नहीं होगी आप इमिडिटली बाई में स्विच कर सकते हैं और आपका जो हैसल होगा फॉर्टी त्री नाइन हंडिट जो है 75 का होगा बह यहां पर शॉर्ट कवरिंग भी बनेगी क्योंकि मैं जस्ट अभी ऑफसेंचेंड दिखाऊंगा इसलिए मैंने लास्ट में रखा हुआ है ताकि आपको सिक्वेंस से क्लियर कट जो मिले तो वहां पर आप देखेंगे तो जो वाई है वो हाइस्ट है तो उनकी शॉर्ट कर दिया क्योंकि यह कभी कभी ऐसी चीज़ें आपको अबाइट करनी पड़ती है अगर मार्केट को इन केस गिरना है सपोस्ट कर लिजे कि न्यूज पूरी पलट जाती है और मार्केट के साथ जाती है जैसा मार्केट आपको फॉर्मेशन दिखा रहा तो उसकी कन फरमेश मार्केट में मुफ दे जाएगी चाहें वो किसी साइड हो इसलिए आपको कोशिष यह करना है कि थोड़ी सी लेट इंट्री लेजे लेकिन ट्रैप मत हुए ट्रैपिंग से बचाना है क्योंकि डारेक्शन सही बैठेगी तो प्रॉफिट होता है जैकि डारेक्शन गलत पहलेगा 42,000 850 येप फॉर फॉल डबाइए यसके बाद भी तार्गेट होंगे हम लोग एकटेंड करेंगे चैनल पर अगर आप देखाएंग मार्केट बल्कुल बहत्री जो रेंज में चला और आज तो मार्केट ने इंसाड में च्रेंगलर में बनाया और एक प्यरलर च 43,965 तक के लेवल को दो बार टश किया लेकिन बस वहीं तक समापती हो गई पूरा मार्केट यहीं घूम गया और यहीं जो बता रहा था कि यहां पर जो भी डेटा फॉर्म हो रहा है वह बैलेंस हो रहा है और मार्केट वेट कर रहा है जो कि न्यूज आज नाइड में आ जा होता है तो डेफिनेटली एक मार्केट को सपोर्ट मिलता हुआ नजर आएगा अब चलिए बात करते हैं दोस्तों निफ्टी की तो निफ्टी का जो सपोर्ट है वह है अच्छी घासी तेजी रही बिल्कुल मैंने जो लेबल आपको दिया था मौनिंग में कि मार्केट खू है कि जो रिसकी ट्रेडर हैं मार्केट यहीं पर था तभी मैंने यहां पर जनरेट कर दिया था कि वह बाइक कर सकते हैं एक अच्छी खासे सॉलिट का एंडल जो रिवर्सल दिखा रही है और यह से लाप डेलो कर रखी है अगर आपने इधर से बाई किया जो की एटीन था लेवल ले लिए यह बाई करते करते तो आज का जो हाई है वह सेवन सेवन टीका है और मार्केट अगर इतनी छोटी रेंज दिया है तो इतना चोटा यह प्रॉफिट होगा 50 प्रॉफिट बहुत अच्छा खासा प्रॉफिट है क्योंकि मार्केट भी देखेंगे तो वहां इसमेंडर होगी वह 17700 775 पर होगी अगर यह लेवल मार्केट ब्रेक कर ले रहा है तो आपको अगर मार्केट नीची आता है ता आपको फोकस करना होगा 18,700 पे क्योंकि मार्केट ने अच्छा खासा सपोर्ट फॉर्म किया है और अगर यह लेवल होल्ड है तो हम यहां से बाई करेंगे मार्केट में सेलिंग तभी करेंगे जो मैंने आज लेवल दिया था 18,000 660 या 18,000 670 पाई जो है ब्रेक होता है तभी इसके पहले मार्केट में निफ्टी में तो एडली सेल नहीं करना है विफोर निव हाई जब तक जो है लाइफ टेम हाई नहीं लगे का तब तक अभी सेलिंग के लिए नहीं सोचना है निफ्टी जो है नए हाई के लिए बिल करने के बाद ही टेड़ लीजेगा दिखाने के लिए लिए और बाद में कुछ और हो जाए बाकि आज के टेक्निकल नेसे में हम सिर्फ इन दोनों इंडेक्स को ही शेयर करेंगे आगे हम लोग चलते हैं अप्शन के डेटा पे तो सबसे पहले दोस्तों हमने यहां पे जो ह आपको स्ट्राइक दिख रही है सब पर जो है अच्छी घासी याई शौट के ब्रिंग होई है में जो जो वाई है वह 18,800 पर है तो इसलिए मैंने आपको बिना ओप्शन का डेटा देखे क्लियर कड़ बता दिया है कि 18,700 जब तक ब्रेक नहीं होगा हमें बाई करना एंफ सब्सक्राइब तक आपका बाई है वह होगा वह होगा 18,665 के नीचे या 675 के नीचे ही जब तक यह दोनों लेबल होल्ड है व्यू बाई इंडी रहेगा जितना लो लेबल पर अच्छे लेबल पर बाई करेंगे उतना प्रॉफिट ज्यादा होगा अब बात करेंगा दोस करेंगे निफ्टी देखेंगे बट कल के लिए हो सकता है सिनारियो चेंज हो जाए यहां पर कुछ पोजिशन यहां पर राइट अफ होई है बाकि कुछ फ्रेस में जो है शॉट सेलिंग के बन रहे हैं तो हो सकता है कि इनको कल इसकारफ करना पड़े जो भी पुट यहां पे शॉट करके गये थे उन्होंने आज इसकार भी किया हुआ कुछ पोजिशन यहां पर कटी नजर आ रहे हैं अभी तक के लिए हाइस्ट वाई 44100 पे है और इसके बाद 44200 यानि की 220 के ऊपर मार्केट अगर ब्रेक करता है तो हमें एक शॉट कवरिंग देखने को मिल सकती है और मेजोर हुआ इदर से 44000 तो 44000 जब तक होल्ड है जैसा कि दिखाई देरा वैसे तो इसके नीचे तुला सब गया हुआ लेकिन इमिलेटली रिकवरी हो सकती है ओपनिंग के साथ हो सकता है तो जब तक 44 होल्ड होगा तब तक आपको बाई के लिए सोचना है सेल के सब्सक्राइब के लिए और आपको यह सब कुछ सीखना है सब कुछ जानना है अपने से सेल्फ्रेट करने हैं तो नेक्स जो बैच है 17 जून से ज़रू जोइन कीजिए थांक्यों सब्सक्राइब वाचिंग मिलते हैं नेक्स शेशन में